हाय गाइस, मैं ritanandu और यहाँ पर मैं आज आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ। आप देख सकते हो हमारी आज की जो मॉडल है उसकी स्किन है vitiligo स्किन। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमें ऐसे रियलिटी में क्लाइंट मिलते हैं जिसे ऐसा लगता है कि ये क्या ये हंड्रेड परसेंट कवर होगा, ये स्किन जो अनइवन है ये हंड्रेड परसेंट कवर होगी या नहीं। तो गाइज उसी के साथ में मैं आज आपको ये पूरा makeup का ट्यूटोरियल देने के लिए यहाँ पर आ गई हूँ। आप देख सकते हो हमने सबसे पहले स्किन को प्रिपरेशन किया जिसमें हमने यूज़ किया मॉइस्चराइजर टोनर, और ये जो अनइवन स्किन है यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ करेक्शन। एंड आप देख सकते हो this is deep orange shade का करेक्शन, जहाँ पर मुझे ये skin uneven skin vitiligo skin लग रही थी वहाँ पर मैंने करेक्शन कर लिया है। अब ये करेक्शन को मैं सबसे पहले न्यूट्रलाइज कर रही हूँ। न्यूट्रलाइज करने का एग्जैक्ट मीनिंग होता है जो हमारे स्किन का शेड होता है वही शेड मैंने इवन शेड हमारे फेस पर लगा दिया ताकि ये जो ऑरेंज कलर करेक्टर है वो कम दिखे। आप देख सकते हो जहां जहां अनइवन स्किन थी वहां पर मैंने न्यूट्रलाइज कर दिया। और उसके बाद में now I am taking the foundation, जिससे हम क्लाइंट को हमेशा एक से दो शेड थोड़ा सा फेयर करते हैं। तो मैंने एक शेड लिफ्ट करने के लिए एक शेड ऊपर वाले टोन का foundation लगाया जो पूरे फेस पर अप्लाई कर देती हूँ ताकि हमारा करेक्शन, उसके बाद जो हमारा न्यूट्रलाइजेशन है वो सब कुछ इवन लगे और पूरे फेस पर मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। ऑफकोर्स हमने बहुत सारे लेयर लगाए हैं तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारा लेयर पतला दिखे ताकि हमारा foundation भी पतला हो, तो वो चीज़ का आपको ध्यान रखना है। And now I am taking liquid concealer. आपको पता होगा लिक्विड concealer क्यों यूज होता है। लिक्विड concealer एक्चुअली यूज होता है हमारे फीचर्स को एनहांस करने के लिए। जो पोर्शन को मुझे एनहांस करना है वहां पर मैं इसे लगा के ब्लेंड कर रही हूँ और मैं फिर उसके बाद उसे पाउडर से बेक करके उसे लॉक कर रही हूँ। आप देख सकते हो। और जहां जहां मुझे क्रीज लाइन लग रही है उसे भी मैं करेक्ट करके पाउडर से लॉक कर सकती हूँ। और उसके बाद में आप देखिए फीचर्स को एनहांस करने के लिए I am taking contouring, contour कर रही हूँ। उसके बाद में ब्लशर एंड then हमारा highlighter. आप देख सकते हो उसके स्किन जो अनइवन स्किन थी नाउ इट्स परफेक्टली प्रॉपर और वो इवन भी हो सकती हो गई है। और आप देख भी सकते हो कि आपको ऐसा दिखेगा भी नहीं कि ये क्लाइंट विदाउट makeup ये vitiligo स्किन है। और उसके बाद में आई शेडो, आई शेडो के ऊपर एक हल्का सा डेप्थ देकर बहुत बेसिक और सटल सा Eyemakeup कर रही हूँ, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक एक्चुअली स्किन को इवन करना है। तो Eyemakeup पर हम बहुत ज़्यादा काम नहीं करेंगे, बहुत बेसिक और सटल सा Eyemakeup करेंगे। आप देख सकते हो उसमें आईज में डेप्थ देने के लिए हल्का सा डार्क ब्राउन शेड भी लिया है और उसके ऊपर हल्का सा हाथ से यूज करके एक शिमर अप्लाई किया।
और आईज ओपन होने के बाद में आपको समझेगा कि वो एक एनहांस हो चुकी है। तो हल्का सा golden glitter golden pigmented eye shadow मैंने वहाँ पर यूज़ किया है। और उसके बाद में यहाँ पर एक काजल का डेप्थ भी दे दी हूँ, जिसके बाद वो एक आईज में एक एनहांस होने के लिए एक डेप्थ क्रिएट हो जाए। एंड then उसके बाद में वापस से एक फिनिशिंग के लिए आई एम यूजिंग मैक का स्टूडियो फिक्स। आईब्रो को डिफाइन कर रही हूँ, आप देख सकते हो। विदाउट आईब्रोज शायद makeup में ऐसा होता है कि कभी विदाउट आईब्रोज लुक ही नहीं आता, तो सिर्फ आईब्रोज के एज पर आर्च से क्रिएट होकर वहाँ पर एक आईब्रोज के लुक को दे रही हूँ। हल्का सा आईज के नीचे एक डार्क ब्राउन शेड ले रही हूँ, जहाँ पर भी मैं आईज को एनहांस कर सकती हूँ। और उसके बाद में टेकिंग मस्कारा अपर लैश पर और लोअर लैश पर भी। आप देख सकते हो हमारा बेस जो पहले आपको थोड़ा बहुत पाउडर ही लग रहा था, नाउ इट्स इवन, मतलब ये थोड़ा बहुत सेट होना स्टार्ट हो गया। और फिर मैं लैश लेकर भी उसको सेट कर रही हूँ। टेकिंग highlighter, और यहाँ पर जो मैं highlighter यूज़ कर रही हूँ ये फेरारूसी ब्रांड का है, जो मैं फीचर्स को एनहांस करने के लिए कर रही हूँ। और ओवरऑल ऑल आप फाइनल लुक देख लीजिए, जहाँ पर मैंने लास्टली फिक्सर मार के मैंने हमारा makeup सेट किया है। और finally here is the look. पूरी bride हमारी रेडी हो चुकी है। और आप मुझे कमेंट करके यहाँ पर बताइए ये जो मैंने आज का लुक क्रिएट किया है वो आपको कैसा लगा। और vitiligo स्किन होने के बावजूद भी उसकी स्किन एकदम फ्लॉलेस, उसका फेस एकदम एनहांस होकर आ रहा है। Of course she is not the model, ये एक नॉर्मल लड़की है, तो माइट भी पोज देना ठीक होगा।